प्यारे विद्यार्थियों, आप सबका हमारे चैनल पर स्वागत है। आज बच्चों हम कक्षा सात की गणित की वर्कशीट नंबर पाँच करने वाले हैं। वर्कशीट नंबर पाँच बच्चों प्रायिकता। तो बच्चों प्रायिकता के बारे में आज हम स्टडी करेंगे। उफ, आज बहुत गर्मी है, शायद वर्षा होगी। नहीं, आज वर्षा नहीं होगी। तो ये बच्चों संवाद चला हुआ है। एक कहता है वर्षा होगी, एक कहता है वर्षा नहीं होगी। ये भी एक प्रायिकता है, यानी प्रायिकता जो होती है बच्चों संभावना होती है, किसी भी घटना के होने की संभावना। हर रोज़ की बातचीत में हम अक्सर प्रायिकता का प्रयोग करते हैं। जैसे हमारे जीवन में स्थितियाँ होती हैं जिनका घटित होना निश्चित है, कुछ ऐसी जिनका घटित होना असंभव है, और कुछ ऐसी जो ऐसी हो सकती हैं जो हो भी सकती हैं और स्थितियाँ होंगी या नहीं संयोग या संभावना पर निर्भर करता है। घटना के होने व न होने का संयोग ही प्रायिकता है। किसी घटना की प्रायिकता बराबर होती है घटना के संभावित परिणाम बटे घटना के कुल परिणाम। उदाहरण, जब किसी सिक्के को उछाला जाता है तो इसके दो संभव चित या पट हैं तथा यह कि समप्रायिक घटना है, अतः चित या पटाने की प्रायिकता एक बटा दो है। एक सिक्का है, उसके दो पहलू होते हैं तो कुल परिणाम दो हो गए और चित या पटाने की संभावना एक बटा दो हो गई। निश्चित घटना की प्रायिकता एक होती है, असंभव घटना की प्रायिकता जीरो होती है। अगर आज मंगलवार है तो कल बुधवार होगा, यह निश्चित निश्चित या संप्रायिक घटना है क्योंकि यह निश्चित है कि कल बुधवार ही होगा, अतः प्रायिकता एक या हंड्रेड परसेंट होगी। तो सौ परसेंट तभी होगी यदि वो निश्चित हो। मैं मध्याह्न अवकाश के समय उड़ूंगा, असंभव या असंप्रायिक घटना, अतः प्रायिकता इसकी जीरो होगी। उड़ूंगा कहा इसने बच्चों, तो उड़ सकता नहीं, तो नहीं उड़ सकता तो हम इसकी प्रायिकता जीरो रखेंगे। प्रायिकता ऋणात्मक नहीं हो सकती और एक से अधिक नहीं हो सकती, एक से अधिक नहीं होती। प्रायिकता जीरो और एक के बीच में होती है हमेशा, जीरो से बड़ी या जीरो, एक के बराबर या एक से छोटी। अब देखिए बच्चों इससे संबंधित प्रश्न, प्रश्न नंबर एक बताइए कि किस निम्नलिखित में किसका होना निश्चित है, किसका होना असंभव है और कौन भी हो सकता है परंतु निश्चित रूप से नहीं। आज आप कल से अधिक आयु के हैं, ये संभव है। संभव क्यों है? क्योंकि एक दिन आपकी आयु का बढ़ गया है।
एक दिन ज़्यादा हो गया है तो इसलिए संभव है। उसके बाद एक सिक्के को उछालने पर चित आएगा, एक सिक्के को उछालने पर चित आएगा, ये हो सकती है लेकिन निश्चित रूप से नहीं। इसमें आएगा ये हो सकती है लेकिन निश्चित नहीं है, क्योंकि चित आने की संभावना पचास परसेंट है, इसलिए हम कह सकते हैं ये संभावना हो भी सकती है लेकिन पूर्ण रूप से निश्चित नहीं है। एक पासे को फेंकने पर आठ आएगा, ये संभावना नहीं हो सकती क्योंकि पासे के अंदर एक से छः तक की संख्याएँ होती हैं, एक से छः तक की संख्याएँ होती हैं, इसलिए ये संभव नहीं है। अगली ट्रैफिक लाइट पर हरी लाइट हरी दिखेगी, ये हो सकती है परंतु निश्चित रूप से नहीं, परंतु निश्चित रूप से नहीं हो सकती, तो इसमें भी आप निश्चित रूप से नहीं लिख सकते हैं क्योंकि ज़रूरी नहीं कि हरी ही दिखाई देगी और हरी दिखाई भी दे सकती है। पांचवा देखिए, कल बादल घिरे होंगे, तो ये भी निश्चित रूप से नहीं हो सकती या हो भी सकती है और निश्चित रूप से दोनों ऑप्शन इसमें आ जाएंगे, दोनों की तरह की संभावना इसमें है क्योंकि बादल हो भी सकते हैं और नहीं भी हो सकते, मौसम पे डिपेंड करता है। प्रश्न नंबर दो देखिए, एक पासे को एक बार फेंका गया, निम्नलिखित की प्रायिकता ज्ञात कीजिए। तो बच्चों पासे के ऊपर एक से छः तक की संख्याएं होती हैं, एक दो तीन चार पाँच और छः। अब देखिए दो से बड़ी संख्या, दो से बड़ी संख्या हमारे पास आ जाती है तीन चार पाँच छः, चार संख्याएं हैं। कुल परिणाम प्रायिकता जो है बच्चों इसकी पहले पार्ट की प्रायिकता जो है वो आ जाएगी कुल परिणाम, कुल परिणाम हमारे पास छः हैं, कुल परिणाम छः हैं, कुल, कुल परिणाम, कुल परिणाम आप लिख सकते हैं छः। और संभावित परिणाम, संभावित परिणाम हमारे पास हैं चार, संभावित परिणाम चार हैं, तो ये ऊपर दिखाई दे रहे होंगे चार है, तीन चार पाँच, ये संख्याएं आती हैं। इसलिए इसकी प्रायिकता जो है, प्रायिकता बच्चों हो जाएगी चार बटे छः, चार बटे छः दो से कट जाएगा, दो दूनी चार, दो तिया छः, यानी दो बटे तीन, तो दो बटे तीन आ जाएगा, इसकी प्रायिकता आ जाएगी दो बटे तीन। उसके बाद है भाज्य संख्या आने की, तो भाज्य संख्या आने की प्रायिकता क्या होगी? भाज्य संख्या कौन कौन सी होती है? एक दो तीन चार पाँच छः। इसमें भाज्य संख्या देखिए कौन कौन सी है। भाज्य संख्या हम निकालेंगे जैसे दो चार छः, ये भाज्य संख्याएं हैं, दो भी आ जाएगी और चार भी आ जाएगी और छः भी आ जाएगी। तीन भाज्य संख्याएं तो तीन बटे छः इसकी प्रायिकता हो जाएगी, तीन से कट जाएगा, तीन एकम तीन, तीन दूनी छः हो जाएगा, एक बटा दो इसका आंसर आ जाएगा। फिर तीसरा पार्ट देखिए, विषम संख्या आने की, एक दो तीन चार पाँच छः, तो विषम संख्या छाट लीजिए, एक तीन पाँच विषम संख्याएं हैं तो तीन बटा छः इसकी प्रायिकता आ जाएगी, तो ये भी एक बटा दो आ जाएगी। सम अभाज्य संख्या आने की, सम है लेकिन अभाज्य भी है, तो ऐसी संख्या हम देखेंगे एक दो तीन चार पाँच छः। अब देखिए सम संख्या ये होती है तीन, लेकिन अभाज्य संख्या इसके अंदर केवल दो होती है, तो सम अभाज्य संख्या केवल दो होती है, यानी यह संख्या में ये अगर काउंट करें तो एक ही है, तो एक बटा छः इसकी प्रायिकता हो जाएगी। तो यहाँ पर आप प्रायिकता आप लिख सकते हैं, सारी चीज़ें आप लिख सकते हैं प्रायिकता। फिर उसके बाद जैसे कुल परिणाम सभी के अंदर सेम आएंगे, कुल परिणाम बराबर आएंगे, कुल परिणाम आएंगे छः। अब ये सभी में आप लिख सकते हैं संभावित परिणाम, संभावित परिणाम। तो इस तरह से आप कैलकुलेशन पूरी लिख सकते हैं। जैसे पहले के अंदर संभावित परिणाम थे दो से बड़ी संख्या तीन और भाज्य संख्या आने के दूसरे में भी तीन थे, दूसरे में तीन संभावित परिणाम, तीसरे के अंदर भी तीन थे, विषम संख्या आने विषम संख्या तीन थी और समभाज्य, और चौथे में जो परिणाम थे वो एक था संभावित परिणाम। इस तरह से परिणाम और संभावित परिणाम लिख करके प्रायिकता आप निकाल सकते हैं बच्चों। तो इस तरह से आपकी ये वर्कशीट पूरी हुई। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।